Hello students, I am Aarti और मैं आप सबका वेलकम करती हूँ to Aarti education world. Dear students, इस वीडियो में हम आपकी कक्षा आठ की विज्ञान विषय की कार्यपत्रक नंबर 19 यानी कि वर्कशीट नंबर 19 पढ़ेंगे, समझेंगे और जो भी उसमें करने को दिया है सारा कुछ करेंगे, जिसकी डेट है 4 December 2020। प्यारे बच्चों, विद्यार्थी के नाम में आप अपना नाम लिख देंगे, कक्षा अध्यापक के नाम में आप लिखेंगे अपने क्लास टीचर का नाम, और जिन बच्चों के स्कूल में बोला है कि अपने सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखिए, फिर कौन से टीचर का नाम लिखेंगे, फिर लिखेंगे साइंस टीचर का नाम। ठीक है, चलिए कर पढ़ते हैं आज हम प्रकाश के बारे में। प्रकाश, देखो बच्चों, हमारी जो ज्ञानेंद्रियाँ कितनी होती हैं, पांच होती हैं, है ना। आपको पता है कौन कौन सी होती हैं, सब जानते होंगे, आँख, नाक, कान, जिसमें से मतलब पांच होती हैं, त्वचा भी होती है, तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन आज हम पढ़ेंगे किसके बारे में, दृष्टि के बारे में, क्योंकि हम उस पे चले गए तो बहुत टाइम हो जाएगा। ज्ञानेंद्रियों में दृष्टि यानी कि दृष्टि जो हम आंखों से देखते हैं वो एक हमारी महत्वपूर्ण ज्ञानेंद्रिय है, है ना। आंखों के बिना बहुत दिक्कत हो जाती है। तो इसके माध्यम से हम अपने चारों ओर की कोई भी चीज़ हो, चाहे वो पहाड़ हो, नदियाँ हो, पेड़ हैं, पौधे हैं, कुर्सियाँ हैं, लोग हैं, या और भी कोई भी अन्य चीज़ हो, तो हम सबको किस चीज़ से देखते हैं, अपनी आंखों की दृष्टि से ही देखते हैं। रात में हम तारे और चांद देख देखते हैं, लेकिन देखना कैसे संभव होता है? क्या आपने कभी सोचा है ये कि देखना कैसे पॉसिबल होता है? क्या आपने कभी सोचा है कि हम विभिन्न वस्तुओं को कैसे देख पाते हैं? बताइए। आप कह सकते हैं कि आंखें वस्तुओं को देखती हैं। अब अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि आप कैसे देखते हैं, तो आप बताओगे कि हमारी आंखें देखती हैं। लेकिन अगर आपको कोई बोले क्या आप अंधेरे कमरे में किसी वस्तु को देख सकते हैं, तो बताओ फिर। इसका अर्थ है कि केवल आंखें किसी वस्तु को नहीं देख सकती, कि केवल आंखें ही किसी भी चीज़ को देख लें, बल्कि यह केवल तब होता है जब प्रकाश किसी से वस्तु से टकराकर हमारी आंखों में प्रवेश करता है, तभी हम उस, उस वस्तु को देख पाते हैं। समझे? अगर उस वस्तु से प्रकाश टकराकर हमारी आंखों में आ जाता है तो तभी हम उस चीज़ को देख देख पाते हैं। अगर उस वस्तु से टकराकर प्रकाश हमारी आंखों में नहीं आता तो हम नहीं देख पाते। इसी वजह से अंधेरे कमरे में हम चीज़ों को नहीं देख सक देख पाते। प्रकाश किसी वस्तु से या तो उत्सर्जित होता है, ऐसी भी चीज़ें होती हैं जिसमें प्रकाश होता है, या फिर परावर्तित होता है, है ना, उस पर टकराता है फिर आता है। और एक दर्पण अपने ऊपर पड़ने वाले प्रकाश की दिशा बदल देता है। अगर एक बर्तन दर्पण पर यानी कि आईना जो शीशा होता है, शीशे के ऊपर अगर प्रकाश पड़ता है तो उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है, दिशा चेंज हो जाती है उसकी। क्या आप बता सकते हैं कि किसी सतह पर पड़ने वाला प्रकाश किस दिशा में परिवर्तित होता है? आपको पता है ये किस किस दिशा में चला जाता है वो? चलिए हम इसका पता कैसे लगाएंगे, एक एक्टिविटी करके कर लगाएंगे। तो चलिए बच्चों, एक एक्टिविटी करनी है आपको। क्या करना है, आप सबको करनी है। वर्कशीट को पढ़ लो अच्छे से, ध्यान से समझ लो और कर लो, और उसके बाद आप ये एक्टिविटी करके देखना, बहुत अच्छी है। किसी टेबल पर एक सफ़ेद कागज़ की शीट लगाइए। कोई भी टेबल लीजिए, उस पर एक सफ़ेद कागज़ की शीट लगा दो, ठीक है, कागज़ की शीट। और जैसा कि आप इस फोटो में देख पा रहे हैं, तो एक कंघी लो, एक कंघा जो कोम जिससे आप कंघी करते हैं बालों में, उसका एक दांत छोड़कर सभी दांतों पर काला कागज़ लगाकर बांध दो, ठीक है। केवल उसका एक दांत छोड़ो, है ना, और सारे के सारे पे क्या करना है, काला कागज़ लपेट बांध देना है आपको। कंघी को सीट के लंबवत पकड़िए और जो कंघी है, जो आपकी शीट है, उसको इस तरीके से पकड़िए जैसे आप देख पा रहे हो ना, इन पिक्चर्स में देख रहे हो, तो इस तरीके से आप पकड़ना। और एक टॉर्च से कंघे के खुले स्थान से एक और प्रकाश डालना। मतलब जैसे ये कंघा है तो एक तरफ टॉर्च रखना इसके, देखो जैसे कंघा है बीच में नहीं रखना, मतलब जैसे आप ये देख रहे हो ये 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 कंघी है, है ना, तो आपको या तो इस साइड रखना है या इस साइड रखना है, ठीक है। तो आपको एक तरफ रखना है उसके, जैसे ये ऐसे कंघा, ऐसे ऐसे कंघा है तो इसके या तो इस तरफ रखिए या इस तरफ रखिए, ठीक है। इस तरफ से नहीं करना, इस तरफ से नहीं करना, ओके। चलिए फिर क्या करना है आपको, थोड़े समायोजन से आपको कंघे के दूसरी तरफ प्रकाश की एक स्पष्ट किरण प्राप्त होगी। और जब आप उसको एडजस्ट करेंगे तो आपको पता चलेगा जो बीच में आपने एक कंघी का दांत छोड़ा है तो यहाँ से क्या निकला, यहाँ से आपका प्रकाश निकलेगा, है ना, प्रकाश की किरण आएगी। देख रहे हो आप, ये बीच में से ये प्रकाश की किरण आई है। तो अब क्या करना है, टॉर्च और कंघी को स्थिर रखकर अब उसे मतलब वहीं पे रखिए, हिलने मत दीजिए। अब उसको क्या करना है, किरण के पथ पर जहाँ को वो एक आपको प्रकाश की किरण जाती हुई दिखाई दे रही है उसके बीच में एक समतल दर्पण रख दीजिए, एक समतल दर्पण की पट्टी रख दीजिए। और जब आप इस पट्टी को रख देंगे तो आप क्या देखेंगे, इस दर्पण से टकराई जो क्या हुआ, इस दर्पण से टकराया प्रकाश और दूसरी दिशाओं में चला गया। आप देखो इसमें आपको क्लियरली दिख रहा है, यहाँ तक सीधे आ रहा था, लेकिन जैसे समतल दर्पण ये रखा तो इस ये इसकी जो दिशा है वो चेंज हो गई है। देख रहे हो इधर ऐसे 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 जा रही है, ये तो इसकी, ये तो इसका अंदर दिखाई दे रहा है इसका अक्ष, लेकिन ये जो आप देख पा रहे हो ना, ये ऐसे ऐसे चली गई और ऐसे चली गई। ये क्या हुआ, ये हुआ प्रकाश का परावर्तन, है ना। दर्पण से टकराने के पश्चात प्रकाश की किरण दूसरी दिशा में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है। तो ये एक्टिविटी आपको करनी है, आपको समझ में आ जाएगी कैसे होता है प्रकाश का परावर्तन। चलिए आप समझिए आपतित किरण क्या होती है, परावर्तित किरण क्या होती है, अभिलंब और अपाता, आपतन कोण और परावर्तन कोण। देखो ये सारे टर्म है जो आपको समझने हैं। इस आरेख के माध्यम से, ये जो चित्र दिया गया है ना, इस चित्र के माध्यम से मैं आपको समझा देती हूँ।
देखो, किसी पृष्ठ पर पड़ने वाली प्रकाश किरण को आपतित किरण कहते हैं, है ना। ये जैसे मान लो ये एक सतह है, है ना, ये कंघी है मान लो, है ना, ये कंघी है, ये कंघी दिखाई दे रही है। अब इस पे क्या पड़ा, प्रकाश पड़ा, है ना। तो जब इस पे, सॉरी, ये देखिए इस तरीके से समझिए, किसी जब यहाँ से यहाँ से इसको इस पर प्रकाश पड़ा, है ना, यहाँ से हमने इसके इसकी तरफ इसकी तरफ हमने प्रकाश डाला, यहाँ पे टॉर्च जलाई मान लो, तो ऐसे ऐसे जो हमारा गया प्रकाश पड़ा तो इसको बोलते हैं हम आपतित किरण। जब ये प्रकाश जा रहा है इसकी तरफ तो इसको बोलते हैं आपतित किरण। और जब इससे टकराया वो और टकरा के जब वो वापस आया तो इसको बोलते हैं परावर्तित, ठीक है। तो जब ये जा रहा है इधर को, ये आपतित किरण है, जब इससे टकरा कर वापस आ रहा है तो ये हो गई आपकी परावर्तित किरण, लिखा हुआ है इसमें स्पष्ट। अब देखिए अभिलंब क्या होता है, ये दोनों चीजें समझ में आ गई आपको। अब अभिलंब देखिए, अब देखिए अभिलंब जो होता है, जैसे ये किरण आपकी गई यहाँ पे और ये किसी बिंदु पे जाके रुकी, है ना, और इस बिंदु से टकराकर वापस आ गई, तो ये जो बिंदु है ये आपका अभिलंब कहलाता है, ठीक है। ये जो आपका बिंदु है इसको आप, मैं दूसरे कलर से बता देती हूँ आपको, इसको हम बोलेंगे अभिलंब, ठीक है बच्चों, इसको हम अभिलंब अभिलंब का नाम देंगे। और वो जो अभिलंब है, ठीक है, उसको उसके बाद आपतन कोण में बड़ा इंपॉर्टेंट होता है अब ये कोण बनाने में। देखिए अब ये जो अभिलंब है, यहाँ से अगर आप एक सीधी रेखा खींच दोगे तो ये जो आपतित किरण है आपकी और ये आपका अभिलंबी वाली रेखा है, तो इन दोनों के जो बीच का कोण होता है इस कोण को बोलते हैं हम आपतन कोण, ठीक है। ये हो गया हमारा आपतन कोण। और परावर्तन कोण क्या होता है, तो बस ऐसे ही होता है, जब ये परावर्तित किरण है इधर को आ रही है तो जो परावर्तित जो परावर्तित किरण और जो अभिलंब के बीच का कोण होता है ये होता है हमारा परावर्तन कोण, ठीक है। ये परावर्तन कोण हो गया और इधर नीला वाला जो दिख रहा है ये हो गया आपका आपतन कोण, ठीक है। समझ आया डायग्राम? आशा करती हूँ आपको अच्छे से समझ आया होगा। चलिए अब कर लेते हैं, इसमें चार क्वेश्चन दिए गए हैं उसको कर लेंगे। अगर आपको वर्कशीट समझ में आई है तो आराम से आप इस ये क्वेश्चन कर लेंगे। चलिए, अगर आपको बच्चों कोई डाउट रह जाता है तो आप दोबारा से वीडियो देख लिया करो। पहला क्वेश्चन दिया गया है वर्कशीट में, क्या हम अंधेरे कमरे में रखी वस्तुओं को देख सकते हैं और क्या हम बाहर रखी वस्तुओं को देख सकते हैं, स्पष्ट कीजिए। तो बच्चों इसका उत्तर हम लिख देंगे, अंधेरे कमरे में वस्तु की सतह से कोई प्रकाश परावर्तित नहीं होता है, इसलिए हम उन्हें नहीं देख पाते। क्योंकि हम ये नहीं लिखेंगे कि हम वहाँ जाते हैं वहाँ अंधेरा होता है, क्योंकि अब हम साइंस पढ़ लें तो हम लॉजिकल बात लिखेंगे, तर्क देंगे, भाई इस वजह से नहीं होता है ना। हाँ, और हम कमरे के बाहर आएंगे अगर उस अंधेरे कमरे से बाहर तो वस्तुओं को देख सकते हैं, क्योंकि कमरे के बाहर जहां प्रकाश उपलब्ध उपलब्ध है वस्तुएं प्रकाश को प्रतिबिंब प्रतिबिंबित कर सकती हैं। तो ये इसका उत्तर लिख देंगे, ठीक है। ये हमने स्पष्ट कर दिया अच्छे से। अब प्रश्न नंबर दो क्या पूछा गया है, दिए गए प्रकाश परावर्तन के आरेख को अंकित करना है। तो बच्चों ये मैं आपको यहीं पे समझाऊंगी। देखो ये अभी हमने आरेख देखा था, तो बस जैसे मैंने बताया है वो ऐसे ही करना है। ये आपकी सतह है, तो ये यहाँ से आपका प्रकाश आ रहा है इस तरफ से, तो ये इस तरफ से आ रहा है, तो ये क्या हो गई, ये हो गई आपकी आपतित किरण, ठीक है, ये आपकी आपतित किरण हो गई। देखिए इस यही डायग्राम आपका यहाँ पे दिया गया है, इसको यहाँ पे देख लो, ये आपका यहाँ पे दिया गया है। बस इसको क्या करा इन्होंने, इसको आपका, इसको तो ये ऊपर करके दिया है और इसको नीचे कर दिया, बस आपको ये पलट देना है, ठीक है। ये देखो ये ऊपर तो आपको सीधा करके दे रखा है, ये देख रहे हो, ये ये इधर कंघी दे रखी है, ये परावर्तित, ये आपतित, और इधर क्या करा है, इधर इन्होंने उल्टा कर दिया है। तो आपको क्या करना है, इधर से प्रकाश पड़ रहा है तो इधर की साइड में ये वाली जो चीज़ है ये ये इधर लिख दोगे, ये है आपकी आपतित किरण, ठीक है, ये आपकी आपतित किरण हो गई, और ये इधर हो गई आपकी परावर्तित किरण, ठीक है, ये आपकी परावर्तित किरण हो गई। हम्म, मैं आपको लिख रही हूँ लेकिन आपका यहीं पे लिखा हुआ है वर्कशीट में, आप इसमें से देख लेना। अब ये जो बीच का है आपका ये अभिलंब हो गया, ये तो इन्होंने लिख रखा है, हमें कोई ज़रूरत ही नहीं है बताने की। अब हमें इसमें बताना है ये जो ये जो कोण बन रहा है ये बीच का, ये पूछे हैं, तो ये क्योंकि आपतित और अभिलंब के बीच का कोण जो होगा ये क्या होगा हमारा, ये होगा हमारा आपतन कोण, ठीक है, ये हमारा आपतन कोण हो जाएगा, इसको आप लिख देंगे आपतन कोण। और ये क्या हो जाएगा, जो हमारे इधर वाला है, जो परावर्तन जहाँ पे वापस जा रही है किरण पड़ के, तो ये हो जाएगा हमारा परावर्तन कोण, ठीक है। इस तरीके से आप लिख देंगे परावर्तन कोण। ये इस तरीके से डायग्राम बन जाएगा। बस आपको ये समझना है, ये जो डायग्राम है ना ये बस उल्टा करके बना देना है, ठीक है। आपको क्या करना है, ये जो इधर की साइड है ये इधर लिख देनी है, और जो इधर की साइड है वो इधर लिख लिख देनी है, और यहाँ पे कोण का नाम लिख देना है आपतन कोण, और यहाँ पे लिख देना है परावर्तन कोण, ठीक है। होपफुली समझ आ गया होगा आपको। चलिए अब चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन पूछा गया है प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं, तो इसकी डेफिनेशन आप इस तरीके से लिखेंगे। जब कोई प्रकाश किरण किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो परावर्तन पृष्ठ से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट जाती है। इस घटना को कहते हैं प्रकाश का परावर्तन। उदाहरण के लिए जल की तरंगें होती हैं, ध्वनि होती है, प्रकाश तथा अन्य विद्युत चुंबकीय तरंगों का परावर्तन, इसे बोलते हैं हम प्रकाश का परावर्तन, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर चार जो आपकी वर्कशीट में पूछा है, यदि कोई आपतित किरण किसी वस्तु से टकराने के बाद परावर्तित ना हो तो क्या हम उस वस्तु को देख नहीं पाएंगे और क्यों? ठीक है, तो यदि कोई आपतित किरण किसी वस्तु की सतह से टकराने के पश्चात परावर्तित ना हो तो हम उस वस्तु को देख नहीं सकते, क्योंकि जब प्रकाश किसी वस्तु से टकराकर हमारी आँखों में प्रवेश करता है तभी हम उस वस्तु को देख पाते हैं। तो ये लिख देंगे आप क्वेश्चन नंबर चार का आंसर। तो बच्चों ये थी आज की आपकी इंटरेस्टिंग सी वर्कशीट, होपफुली आपको अच्छी लगी होगी और समझ भी आई होगी। तो बच्चों आपको चार काम जरूर करने हैं, लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है नोटिफिकेशन बेल के साथ, जिससे आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Okay students, thank you.